नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी फीमेल हथेली, आप महिला जातिका हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। एक चीज देखिएगा, आपकी हथेली में जो ये अंगूठा है जिसको हम थंब कहते हैं, शानदार स्थिति में खड़ा है और लंबा दिखाई दे रहा है। और ऐसे अंगूठे को हमारा हस्तरेखा का जो पौराणिक शास्त्र है ये बड़ा शुभ मानता है। ये बता रहा है कि कहीं ना कहीं एजुकेशन और लव के मामले में आप बहुत अच्छी इंसान हैं। आगे चलकर आत्मविश्वास से भरी रहेंगी और जीवन में जब समय आएगा तो खूब तरक्की भी करेंगी, ये स्पष्ट कह रहा है। दूसरा, यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो यव का साइन बनता हुआ दिख रहा है। इसका मतलब है आप दयालु भी हैं, अच्छे सलीके से जीवन जीना आपको ज्यादा पसंद है, ये स्पष्ट तरीके से कह रहा है। तीसरा ये कह रहा है कहीं ना कहीं अपने घर का सुख आपको प्राप्त होगा और हो चुका है, ठीक है ना, ये इस चीज को दिखा रहा है स्पष्ट तरीके से। लेकिन एक चीज अगर आप इस हथेली में देखें तो जो आपका भाग्य स्थान है, ये वाला हिस्सा, भाग्य स्थान से जो उंगली है ये इस तरह से पूरी तरह से झुकी हुई है और यहाँ पे रिंग फिंगर की तरफ इसका झुकाव दिखाई दे रहा है। जीवन में एक चीज रहेगी, बहुत ज्यादा मेहनत और बहुत ज्यादा परिश्रम करने के बाद ही आपको चीजों में सफलता मिलेगी और कई बार दौड़ा धूपी का काम भी आपको जीवन काल में करना पड़ेगा। तीसरी बात क्या है कि आपकी जो मस्तिष्क की रेखा है, आपकी जो जीवन की रेखा है, उसके बीच में काफी बड़ा गैप है। स्वतंत्र विचारधारा का आपका व्यक्तित्व है, अपने मन की आप मालकिन हैं, किसी के कंट्रोल में, किसी के आधिपत्य में आप ज्यादा काम नहीं कर सकती हैं। स्वयं के निर्णयों पे चलना आपको अच्छा लगता है, ये स्पष्ट चीजें हैं। लेकिन एक दो चीज इसमें बेहतरीन है, वो है आपके अंदर की मैनेजमेंट की ताकत। पुरानी अच्छी चीजों को साथ लेकर के और नई चीजों के साथ उसका समन्वय करके, नई टेक्नोलॉजी के साथ, नई विचारों के साथ, नई जनरेशन के साथ कदम से कदम मिलाना आपको बखूबी आता है। और दूसरी सबसे बड़ी चीज है आपके अंदर की रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाने वाला व्यक्तित्व, जो आप छोटी उम्र से ही जान जाते हैं। लेकिन इसमें एक कमी भी है, क्योंकि मंगल का सीधा सीधा इसमें प्रभाव पड़ रहा है। मंगल का कैसा प्रभाव पड़ रहा है? मंगल दो ही चीज देता है, या तो आर या पार, या तो खराबी होगा या अच्छा ही होगा, बीच की तीसरी चीज नहीं होगी। तो आपके अंदर जो ओवर कॉन्फिडेंस है ये कई बार चीजों को खराब कर सकता है। तो थोड़ा सा अपने को मंगल के बसीभूत ना होकर के थोड़ा एनालिसिस करके, चीजों को परख करके और तब बड़ा निर्णय ले, क्योंकि ये ओवर कॉन्फिडेंस में कई बार आपको पछतावा दे सकता है। ये स्पष्ट चीजों को बता रहा है। ये रही आपकी हथेली की कुछ बेहतरीन चीजें। अब कुछ बेहतरीन भी है लेकिन अभी वो नेगेटिव है। अब उसमें अगर आप देखें, सबसे पहले आपकी जो रिंग फिंगर है ना, उसके नीचे का ये सूर्य पर्वत क्या है, यहाँ पे आप अगर ध्यान से देखेंगे तो इस प्रकार से एक रेखा आके यहाँ जा रही है। ठीक, किसकी तरफ देख रही है? बुद्ध की तरफ देख रही है। अब यहाँ पे एक रेखा इस तरह से है, एक रेखा इस प्रकार से इसको काटती हुई और इस प्रकार से यहाँ पे बना रही है। ये तो ठीक है, लेकिन जो ये बुद्ध की ओर देख रही है ना, तो वर्तमान में अभी ढाई वर्षों तक ये थोड़ा नेगेटिव प्रभाव दे रही है। ये सीधा सीधा आपको कहीं ना कहीं जीवन काल में लगातार उलझाई हुई है। सम्मान तो आता है लेकिन साथ में परेशानियां भी आ जाती हैं। कभी-कभी तो ऐसा होता है कि जैसे आपकी परेशानी ख़त्म ही नहीं हो रही है, आपका तनाव ख़त्म ही नहीं हो रहा है, आप परेशानियों से मुक्ति नहीं ले पा रही है। ये इन चीज़ों को दिखाता है, ठीक है ना। अब इसको कैसे ठीक करेंगे? इसको ठीक करने के लिए आपको दिव्य सूर्य क्रिया भेज रहा हूं, आप प्रॉपर तरीके से दिव्य सूर्य क्रिया करें। अब जब ये ठीक हो जाएगा क्या फल देगा, जरा ध्यान से देखिएगा। यहां से क्या कर रहा है ये, यहां से क्या कर रहा है ये, ये देखिएगा। ये यहाँ पे ये त्रिकोण है, ये बीच का जो ये हिस्सा है ये त्रिकोण है। अब मैंने पहले भी बताया है, जब ये एक्टिवेट होता है सूर्य का त्रिकोण तो बड़ा मायने रखता है। ये जब जन्म लेना ही बैठ जाता है, उदयमान स्थिति में आने बैठ जाता है जैसे आपका है, तो व्यक्ति को चार पहिए वाली गाड़ी का सुख, अच्छी खासी गाड़ी का सुख, लग्जरी गाड़ी का सुख देता है, अपने घर का सुख देता है। दो सुख ये देता ही देता है। दूसरे बात, ये त्रिकोण व्यक्ति को बहुत ज़्यादा बुद्धिमान बनाता है, क्योंकि ये सरकार का प्राण का कारक है। सूर्य ही है जो कुछ है, राजा समझो आप। तो राजा जिसके हाथ में बड़े स्तर में बैठा हुआ हो, बुद्धिमान तो बनाएगा ही ना, साथ में कला का पारखी और सिद्धहस्त बना लेता है।
इस निशान का होना कहीं ना कहीं ये बताता है कि व्यक्ति धनाढ्य है, कहीं ना कहीं अच्छे कर्म करके आया है, अपना साथ अपने भाग्य लेके आया है। और अगर काम करने की सोचे तो धनपतियों की सूची में अपना स्थान बनाता है, चाहे ऐसी जातक हो या जातिका हो, महिला हो या पुरुष हो, पैतृक रूप से कितने भी निर्धन हो, रोड पे रह रहे हो, आर्थिक संपन्न कतई ना हो, तो भी ऐसी प्रतिभा इनके अंदर डेवलप होती है कि ये अपने बल पर अच्छा खासा धन और बहुत बड़ी प्रसिद्धि को कमाते हैं। ये है आपका त्रिकोण, और फल देगा, जबरदस्त देगा। अब दूसरा क्या बन रहे हैं यहाँ पे, ये बन रहे हैं चतुष्कोण। अब चतुष्कोण का मतलब जो प्रैक्टिकल देखा मैंने, अब शास्त्र की बात नहीं करूंगा यहाँ पे, ध्यान से देखें। ये चतुष्कोण मैंने जिनकी भी हथेली में देखा है, ऐसे लोग कहीं ना कहीं जो है, जो व्यापारी वर्ग होता है ना, ऐसे घराने से होते हैं। इन लोगों का एक से ज़्यादा शहरों में, अलग-अलग शहरों में अपना व्यापार होता है। और ये इस मान सम्मान, इस प्रसिद्धि को, माने अपना चोला तो जलाते हैं, साथ में अपने अधीन पोषित वर्ग, कई लोगों का चोला जलता है, कई लोगों का घर बार इनके कारण ही चलता है, ठीक है ना। ये अपना एक रोटी खाते हैं तो कई परिवारों को रोटी देते हैं, ये इनके हाथ से होना होता है ये चीज। और धर्म और अर्थ के कामों में ये बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते हैं, जैसे गौशाला बनाना है, मंदिर बनाना है, दान करना है, गौ ब्राह्मण की सेवा करना है, अपने धर्म की जो है, अपने सनातन को, अपनी संस्कृति को आगे बढ़ाना है, ये इसमें सबसे उज्जवल होते हैं। और दिखावा नहीं करते हैं कि मैंने ये किया, मैंने वो किया, नहीं, ये करना है, ये सोचना यार ड्यूटी है हमारी, इसीलिए तो आ रहे हैं। बाकी धन किस अपने साथ कौन ले गया है। भरपूरता होने के कारण, और जितना ये दान देते हैं उतनी इनकी यहाँ भरपूरता आती है। आपको करना चाहिए, लेकिन दान ऐसी जगह करें जो कंफर्म हो कि अच्छी जगह लगे। किसी ब्राह्मण को करेंगे तो क्या होगा, उसके बच्चे पढ़ेंगे, शिक्षा का मंदिर में वो पैसा जाएगा, उसके पेट में जाएगा, उसकी जो क्षुधा है, जो भूख है वो तृप्त होगी, ठीक है ना। आप मंदिर में देंगे, कहीं ना कहीं वो उसका निर्माण करेगा। आप गौशाला में देंगे तो गाय के उसमें तो सभी देवताओं का निवास है, उनको चारा खिलाएगा, उनको कुछ दे दीजिएगा, तो निश्चित ही इससे जो है आपकी चीज़ें बेहतर स्थिति में आएंगी। एक चीज़ बहुत बेहतर है, कुछ गलत चीज़ों पे भी आ रहा हूँ मैं। उससे पहले अगर आप एक चीज़ देखें यहाँ पे, तो एक रेखा आपकी यहाँ से आ रही है और सूर्य की ओर निरंतर बढ़ रही है और बृहस्पति का इस पे प्रभाव बहुत ज़्यादा पड़ रहा है और उससे पहले शनि का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है। इसका मतलब है शनि का प्रभाव और सूर्य का प्रभाव के कारण। अगर आप जुडिशरी और मैनेजमेंट के क्षेत्र में काम करती हैं या करने की कोशिश करती हैं तो आपको ये बहुत बड़ी सफलता दिलाएगा। लेकिन जीवन काल में आपको रहस्यमय बनाएगा। कुछ मामलों में ज़रूर उदासीन रहेंगे, लेकिन आत्म साक्षात्कार के लिए कहीं आपको जानना नहीं पड़ेगा। एक संत के समान जीवन, एक तेजस्वी के समान जीवन, एक अच्छी बुद्धिमान के समान जीवन, एक अच्छा नॉलेजवान व्यक्तित्व। अपने आप को जान जाएँगे कि मैं क्या हूँ, मेरा जन्म किस उद्देश्य के लिए हुआ है। अब दूसरा क्या है इसमें, बृहस्पति का प्रभाव पड़ रहा है और सूर्य का प्रभाव पड़ रहा है। आप अगर शिक्षा के क्षेत्र में काम करना चाहती हैं तो इसमें बड़ा नाम कमाएँगे और काउंसलिंग का काम भी आप सफलतापूर्वक कर सकेंगे। तीसरी बात, आने वाले समय में इसका प्रभाव बढ़ेगा और ये आपके लिए बहुत गोल्डन पीरियड रहेगा। आपका उठना बैठना बहुत बड़े लोगों के साथ या समाज में जो बहुत प्रतिष्ठित हैं ऐसे लोगों का साथ हो जाएगा। यानी कि समाज के बहुत बड़े प्रतिष्ठित लोगों के साथ आपका जुड़ाव होने वाला है। ये इस चीज़ को एकदम एक्यूरेट बता रही है। ठीक, अब मैंने दोनों चीज़ें देखी हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ थोड़ा ख़राब है, बृहस्पति आपका ठीक है तो लेकिन देखिए आप शनि की तरफ झुक रहा है और उससे कोई ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ रहा है, लेकिन आपका शुक्र ज़्यादा उभर गया है। बृहस्पति इसको कंट्रोल तो कर रहा है, लेकिन क्या है इससे जो खासकर आपका दाम्पत्य जीवन है, ठीक है ना, उसका जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में कहीं ना कहीं जो है चीज़ें उतनी बेहतर नहीं है, परिस्थितियाँ सामने आ रही हैं। परिवार को लेके कहीं ना कहीं हल्की फुल्की चिंताएँ मन के अंदर घूम रही है। कभी-कभी तो उसको एक्सप्लेन नहीं कर पाते हैं, कभी-कभी जब देखते हैं सब कुछ है, सारा कुछ है, लेकिन समाज की तरफ से या अपने जो है उनकी तरफ से जो आपको एक मिलना चाहिए था वो कहीं ना कहीं नेगेटिव में जा रहा है, ऐसा क्यों? तो इसके कारण तनाव की स्थिति।
इसके कारण थोड़ा सा जो है निराशावाद, उदासीनता की स्थिति ये स्पष्ट दिखाई दे रही है। अब इसको कैसे ठीक करें, इसके लिए मैं आपको कहीं ना कहीं उपाय दिया होगा, एक दो चीज उपाय और दूंगा, आप जरूर करें, आपको लाभ होगा, बहुत अच्छा लाभ होगा। अब यहाँ पे करियर और धन की रेखा देखें तो ये बहुत अच्छी है, आपकी करियर और धन की रेखा धीरे धीरे आगे बढ़ रही है। चाहे आपका करियर का मामला हो, चाहे आपका धन का मामला हो, चाहे आपका भाग्य का मामला हो, आप ढाई वर्ष के बाद इसको देखेंगे तो इसमें बहुत ज़्यादा सुधार हो चुका होगा, स्टेबिलिटी की अवस्था आ चुकी होगी, ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है यहाँ पे। और फिर यहाँ पे ये पूरी तरह से एक प्रकार से मछली का चिन्ह बना लेगा। तब तो कहना ही क्या, वो बाद में करेंगे परीक्षण जब बन जाएगा। ठीक, अब यहाँ पे देखिएगा आपकी हृदय रेखा भी सीधा बृहस्पति से मिल रही है। चाहे आप जीवन में आगे चलकर व्यापार करें, चाहे नौकरी करें, चाहे और भी कोई काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन व्यतीत करेंगी। मस्तिष्क की रेखा इस प्रकार से जा रही है। मस्तिष्क की रेखा देख के ये हम कह सकते हैं कि आपका जो बौद्धिक स्तर है वो बहुत बड़ा है, बहुत शानदार है, विवेकवान व्यक्तित्व है आपका, और अपने विवेक से आप हर समय कुछ ना कुछ सकारात्मक सोचती रहती हैं। मस्तिष्क से कार्य करने वाली लेडी है और उच्च विचारों को ध्यान में रखती हैं। क्रिएटिविटी बहुत अच्छी है, लेकिन अभी चंद्रमा खराब है तो ये थोड़ा सा चिंतातुर स्वभाव रखता है। ठीक, आपको अच्छी खासी लंबी और हवाई यात्राओं का मौका जरूर मिलेगा, मिला भी होगा, ये भी दिखाई दे रहा है। अब उससे सबसे बड़ी चीज ये देखो, मस्तिष्क की रेखा से हृदय रेखा में एक लकीर जा रही है। अब जरा ध्यान से देखो इस लकीर को, कितनी शानदार लकीर है ये, मस्तिष्क से हृदय को मिला रही है। ऐसे लोग बड़े विवेकी होते हैं, बहुत बड़े दिमागी होते हैं, और कई बार ऐसी सिचुएशन आती है इन लोगों के सामने कि ये अपने काम को पूर्ण करने के लिए ऐसा स्वरूप बना लेते हैं कुदरती कि दूसरों को भावुक करके उसका भी इस्तेमाल कर लेना जानते हैं। हालांकि कुछ जगहों पर ये खुद इस्तेमाल होते हैं, लेकिन ये बहुत अच्छी चीज़ है। अब ये जीवन रेखा देखो आप, शानदार जीवन रेखा है, परिवार के प्रति बहुत बड़ी समर्पण की भावना यहाँ पे दिखाई दे रही है। और इस प्रकार से यहाँ पे ये देखो मछली त्रिभुज भी बन रहा है और यहाँ पे त्रिकोण भी बन रहा है, ये दो दो त्रिकोण। मनी अपने जीवन के चौथी अवस्था में भी जब पचपन साठ की अवस्था में चले जाएँगे तो भी आप अपने जीवन काल में प्रॉपर्टी जो है हासिल करेंगे और बड़े रूप में करेंगे, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखो कई रेखाएँ इसको काट भी रही हैं। वर्तमान में नेगेटिव ऊर्जा है और नेगेटिव ऊर्जा को मैंने पूरी तरह से जो है एक्सप्लेन करके आपको बता चुका हूँ क्या है क्या नहीं है, तो दोबारा नहीं बताऊंगा, ठीक। अब शुक्र का पर्वत से पहले अगर ये उंगली देखें तो इस तरह से झुक रखी है, मानी धार्मिक भावनाएं बहुत ज़्यादा रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना रहेगी। चाहे कैसी भी परिस्थिति हो, आराध्य से समर्पण की भावना नहीं उठेगी। और सबसे बड़ी इंसानियत का जो सबसे बड़ा गुण है वो है दयालुता, करुणा की भावना जो आपके अंदर है और बड़ी अच्छी अवस्था में है। आपके व्यक्तित्व को कभी भी निष्ठुरता है, क्रूरता है और खड़ूसपन है, ये चीज़ें छू भी नहीं पाएंगी। और जो आपके अंदर इंसानियत का सबसे बड़ा गुण है दयालुता, करुणा, ममता और एक अच्छे संस्कार, वो आप आने वाली पीढ़ी को भी निश्चित तौर पे ट्रांसफ़र करेंगे। ये मैंने बता ही दिया है कि क्या है। ये उंगली अच्छी खासी खड़ी है, मानी सूर्य के भी शानदार गुण है और दोनों उंगलियां लगभग बराबर हैं और दोनों मिडिल फिंगर से छोटी है। धन और यश दोनों की भूख रहेगी। पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है। आप जानते हैं कि केवल अगर धन होगा, सम्मान नहीं होगा तो उस धन का कोई महत्व नहीं है। अगर केवल सम्मान होगा और धन नहीं होगा तो इस सम्मान का भी कोई महत्व नहीं है, क्योंकि वो टिकेगा नहीं। तो इसलिए धन और यश की भूख रहेगी। पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है। ये लक्ष्य लेके आप आगे चलते रहेंगे, ये आपकी खासियत यहाँ पे दिखाई दे रही है। लेकिन एक चीज़ अलग है आपकी हथेली में, यहाँ पे बहुत बड़ा गैप है। जब जब आपकी जन्म कुंडली में शनि साढ़े साती में होंगे, ढैया में होंगे या बकरी अवस्था में होंगे, तब तब इसका नेगेटिव प्रभाव थोड़ा गहरा और लंबा पड़ेगा। अब कितना पड़ेगा ये आपके कर्माज के ऊपर डिपेंड करता है। फिर हम सूर्य पे आते हैं। सूर्य भी आपका बहुत अच्छा है। यहाँ पे देखेंगे तो ये इस तरह से झुक रही है, तो इसकी तरफ धन कमाने की ललक जबरदस्त रहेगी, इसका लाभ भी होगा। लेकिन ये इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुंच पा रही है, तो धन के प्रबंधन में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ी सी कमी रह सकती है। नेचुरल तरीके से इस कमी को पूरा करने के लिए यहाँ तक आप नाखून बढ़ाएं तो ये आपके लिए बहुत शानदार रहेगा।
यहाँ पे मणिबंध भी आपका जो है खराब नहीं है, शानदार है, चीज़ें बहुत अच्छी उभरेंगी। शुक्र का पर्वत बहुत ज़्यादा उभर गया है, इसका बहुत ज़्यादा उभरना अच्छा नहीं होता है। ये बताता है कि वर्तमान में आप किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा सोच रही हैं, चिंता भी कर रही हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही है, बहुत ज़्यादा परिश्रम कर रही है, लेकिन तो भी जो पूर्णता आनी चाहिए उसमें अभाव की स्थिति दिखाई दे रही है। लाख प्रयास करने पर सारे साधन होने के बावजूद भी जो सुख की अनुभूति वास्तव में होनी चाहिए उसमें कमी दिखाई दे रही है। तो दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें। निम्न मंगल और उच्च मंगल देखें, आपका दोनों मंगल बहुत बेहतरीन है। आगे ढाई से तीन वर्षों के बाद आप देखेंगे कि आपके जीवन में अचानक ही बहुत शानदार बदलाव हो रहा है। इसके कारण कहीं ना कहीं जो है पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा, परिस्थितियों से भागेंगे नहीं, डटकर मुकाबला करने वाला व्यक्तित्व रहेगा। आप जानती हैं परिस्थितियां हैं तो उसका हल भी होता है और इसी हल को खोजेंगे, उसका लाभ प्राप्त करेंगे और जो कोई भी आपसे मिलेगा कंफर्टेबल फील करेगा और कहीं ना कहीं चीज़ें बेहतर होंगी। आप अगर बृहस्पति को देखें तो इस प्रकार से रेखाएं नीचे की ओर जा रही है, ये बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। ये जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे आप धार्मिक और आध्यात्मिक प्रवृत्ति का व्यक्तित्व आपके अंदर क्रिएटिव हो जाएगा, जागृत हो जाएगा और इसका लाभ बहुत अच्छा मिलेगा। बृहस्पति का पर्वत बहुत सुंदर है, इसका मतलब है आप बहुत श्रेष्ठ हैं, जीवन में स्वयं उन्नति तो करती हैं, जो आपसे जुड़ता है या आपके संसर्ग में आता है उसे भी आप उन्नति करने में सहायता प्रदान करती हैं, एक सहयोगी बन के रहती हैं। लेकिन स्वाभिमान की भावना भी बहुत अच्छी आपके अंदर है, बहुत अच्छी नॉलेज आपके अंदर है, न्यायप्रिय व्यक्तित्व है। और सबसे बड़ी बात है बृहस्पति के कारण गुरु है ना, गुरु से बड़ा कोई नहीं होता है। बृहस्पति देव के कारण जो इसके मूल में बैठा हुआ है, अपनी बातों का निर्वहन करने वाली है, परोपकार की भावना रहती है आपके अंदर, दूसरों की खूब मदद करती है, धार्मिक भावनाएं बड़ी मात्रा में रहती है और इसी के कारण आने वाले कुछ ही समय में आप देखेंगे कहीं ना कहीं आपकी नॉलेज अनायासी बहुत अच्छी तरह से उभरेगी, खासकर धर्म और अध्यात्म के बारे में इसकी पावर को जानेंगे और आत्मज्ञान की जबरदस्त प्राप्त करेंगे आप, आत्मज्ञान की प्राप्ति और अपार मान सम्मान आपको मिलने वाला है जीवन में। याद रखिएगा, जीवन में बहुत सारा सम्मान आपको मिलेगा, चाहे सड़क का किनारा हो, चाहे महलों की ऊंचाई हो, हर जगह आपको सम्मान मिलेगा।
और परिस्थितियाँ हर व्यक्ति के अंदर आती है, ये नहीं कहूँगा आपके अंदर परिस्थितियाँ नहीं आएंगी, आएंगी, लेकिन अनिष्ट नहीं कर पाएंगी। जैसे आई थी वैसे ही चले भी जाएंगे। शनि का पर्वत अगर हम देखते हैं, शनि आपका बहुत अच्छा है, कोई खराब नहीं दिखाई दे रहा है। यहाँ पे सूर्य की स्थिति अगर हम देखते हैं, थोड़ा ये उठा हुआ है यहाँ पे, तो कभी-कभी बेवजह की चिंताएं अभी दे रहा है या कोई ना कोई ऐसी वजहें पैदा कर रहा है जो थोड़ा तनाव देता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो इसके लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें और दिव्य सूर्य क्रिया जरूर करें। यहाँ पे सूर्य की हमने बात की थी, अब यहाँ पे ध्यान से देखिएगा कि मैंने सारे लक्षणों की बात कर ली है इसमें। यहाँ पे बुध आपका बहुत अच्छा है, कुछ हो ना हो आने वाले समय में आपकी वाणी की ताकत बहुत अच्छी रहेगी, जबरदस्त वाणी की ताकत रहने वाली है आपकी। और जैसे जैसे ये खूबसूरत होगा आपके नयन नक्श भी एक ग्लो लिए होंगे और आपकी जो छवि है वो जबरदस्त जो है चीज़ों को उभारेंगे। ये बहुत अच्छी चीज़ है। लेकिन यहाँ पे चंद्रमा अनबैलेंस है, अभी ये चीज़ों को थोड़ा सा नेगेटिव कर रहा है। यहाँ पे कहीं ना मन को गड़बड़ किए हुए है ये, और कई बार मानसिक परेशानी देता है, कई बार भावुक ज़्यादा बना लेता है, कई बार इमोशनली थोड़ा परेशान कर लेता है, कभी मन अच्छा नहीं रहता है, मन भटकता है, मन व्याकुल हो जाता है, काम यहाँ कर रहे हैं मन कहीं और जा रखा है, कभी-कभी तनाव को ये गहरा दे देता है। तो इसके लिए एक छोटा सा उपाय दे रहा हूँ। कुल मिला के अगर हम देखें तो आपकी हथेली में चीज़ें बेहतरीन हैं, एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके जीवन में आने वाली है। तो छोटे मोटे उपाय जरूर करें, आपको बड़ा लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।